हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने एक्सट्रैक्शन मूवी दोबारा से देखकर ख़त्म की अभी अभी। एंड टू बी ऑनेस्ट यार, मूवी का जो एक्शन था वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था। मैंने उसी वक्त इस मूवी को देख लिया था जब 24 अप्रैल को 2020 को ये रिलीज़ हुई थी। एंड एक्शन मुझे पसंद आया था एंड तभी से मेरा मन कर रहा था कि इसके एक्शन की वजह से एंड ऑफकोर्स इसकी स्टार कास्ट की वजह से मैं एक दिन इस मूवी को दोबारा से देखूँगा। एंड आज मुझे मौका मिल गया, परसों extraction 2 रिलीज़ हो रही है। सो यार जैसा कि मैंने कहा एक्सट्रैक्शन का एक्शन बेहतरीन है। मतलब वो जो शॉट्स थे यहाँ पे वो रणदीप हुड्डा की एंट्री हुई और वो जो सीन था जब उस बच्चे की शक्ल देखने को मिलती है कि वो जब वो किडनैप्ड हुआ था एंड वो जाता है कि उसको कि अब उसकी शक्ल दिखाओ, प्रूफ दो और तो मैं फ़ोन करूँगा कि तुम्हारे पैसे आ जाएंगे। तो वहाँ पे जो उसने मार काट मचाई है उसके बाद रणदीप हुड्डा की जब एंट्री हुई, यार गजब का सीन था। रणदीप हुड्डा की एंट्री हुई और रणदीप हुड्डा और ChrisHemsworth के बीच जो फाइट सीक्वेंस था सड़कों पे जो हो रहा था वो गजब का था। एंड वहाँ पे जितना गजब वो एक्शन सीक्वेंस था उतनी ही बेहतरीन इसकी सिनेमेटोग्राफी भी थी। वन टेक शॉट था वो। एंड यार सिनेमेटोग्राफर ने यहाँ पे कमाल ही कर दिया इस मूवी में, मतलब बेहतरीन cinematography and sets, location, lighting, colours यार गजब के हैं। मतलब सिनेमेटोग्राफी देख के मज़ा आ जाता है। एंड इस मूवी का अगर मैं कहूँ कि वो जो शॉट था रणदीप हुड्डा और ChrisHemsworth के बीच वाला जो शॉट था एंड जो क्लाइमैक्स था, इस पूरी मूवी में ये दो चीज़ें मुझे बेहतरीन लगी। बिल्कुल मतलब एक अलग ही लेवल की थी, बिल्कुल कमाल की थी, गजब की थी। एंड उसके बीच यार मतलब रणदीप हुड्डा वाला जो सीन खत्म हो गया एंड उसके बाद बीच जब वो ट्रक ब्लास्ट हुआ, सिलेंडर फटे एंड उसके बाद वो लोग पुल के नीचे, ब्रिज के नीचे से होकर कहीं और चले जाते हैं जब रात हो जाती है। तो वहाँ पे मूवी यार मुझे इसके क्लाइमैक्स तक बिल्कुल ठंडी डिप फील हुई। मतलब यार वहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा था, स्क्रीन प्ले, स्क्रीन राइटिंग यार कोई कोई मज़ा ही नहीं था, वो कोई बात ही नहीं थी, पता नहीं क्यों यार। मतलब वहाँ से यार मैं डिस्कनेक्टेड सा फील करने लगा था क्योंकि वहाँ पे स्क्रीन पर कुछ भी बहुत खास नहीं हो रहा था। जब डेविड हार्बर की एंट्री हुई एंड उनका जितना भी सीन था इस मूवी में, जो भी उनका था, जो भी कुछ था उनका, वहाँ पे मैं पूरी तरह से डिस्कनेक्टेड सा फील कर रहा था। एंड दूसरी तरफ यार वो जो एक्टर है जो यहाँ पे ढाका का जो ढाका का जो वो, वो ड्रग लॉर्ड बना हुआ है, वो चीज़ अच्छी है। एंड यहाँ पर स्टोरी लाइन मतलब फिल्म शुरू होने से पहले यहाँ पर क्या क्या हो चुका है वो यार उतना क्लियर नहीं हुआ। मतलब साजू जैसा एक स्पेशल फोर्स वाला बंदा वो महाजन के चक्कर में कैसे पड़ गया एंड इन सब इन दोनों के बीच क्या राइवलरी है। मतलब वो जो कैरेक्टर है ढाका का जो वो बॉस है, इन आ, आतिफ नाम है उसका, उन दोनों के बीच क्या राइवलरी चल रही है यार वो उतना क्लियर नहीं हो पाया। मतलब पंकज त्रिपाठी तो सबसे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट डिसअपॉइंटमेंट है इस फिल्म की। उनका मुश्किल से एक मिनट का सीन रहा होगा जब वो जेल में थे एंड वो जेल में क्यों है, उन दोनों के बीच क्या राइवलरी है एंड साजू उनके चक्कर में कैसे पड़ गया एंड ऐसा क्या उसको मतलब उसने बताया कि तू अपने बर्थडे का बच्चे अपने बच्चे का बर्थडे नहीं मना पाएगा तो जाके मेरे बेटे को लेके आ, तो इतना क्या खौफ है उसका। तो ये चीज़ें यहाँ पर क्लियर नहीं हुई। जो भी था एक्शन बेहतरीन था, उसकी कोरियोग्राफी बेहतरीन थी, जो फाइट सीक्वेंसेस थे, जो बंटे शॉट थे, जो एडिटिंग है मूवी की एंड जो एक्शन की जो कोरियोग्राफी है जिस तरीके से जिस तरीके से परफॉर्म किया गया and specially acting Randeep Hooda और ऑफकोर्स ChrisHemsworth, बेहतरीन एक्टिंग की है इन दोनों ने। एंड मूवी का बीजीएम भी कहीं ना कहीं अच्छा है। तो ये है मूवी में। एंड यार लेंथ पौने पौने दो घंटे नहीं, दो घंटे की मूवी है, पौने मुझसे गलती से बोल गया, तो दो घंटे की ये फिल्म है भाई। एंड यार लेंथ मुझे कहीं ना कहीं ज़्यादा फील हुई, मतलब एक्शन वो जो दो शॉट्स इस मूवी के जो दो, जो दो बेस्ट शॉट्स हैं, इनके अलावा मूवी यार लगभग डिप ही हो गई थी, मैं डिस्कनेक्टेड ऐसा फील कर रहा था। एंड यहाँ पर एक चीज़ मुझे और अच्छी लगी, स्पेशली हॉलीवुड की जितनी भी एक्शन फिल्में हमने देख रखी हैं, जो जो एक अलग लेवल की एक्शन फिल्म है, वहाँ पर हमने एक चीज़ बहुत अच्छे से नोटिस की है कि यहाँ पर हीरो या विलन जो भी हो वो सामने वाले को मौका नहीं देता। मतलब जे वो पिट रहा है, एक बंदा पिट रहा है एंड जैसे ही वो निकल के आएगा एंड वो एक इतना भी मौका नहीं देगा कि वो संभल पाए एंड गोली चला पाए या वो मार पाए, वो पलक झपकते ही ढेर के ढेर हो जाते हैं सारे के सारे। एंड बॉलीवुड में क्या होता है कि एक पिट रहा है, फिर दूसरा इंतज़ार कर रहा है, खड़ा होकर देख रहा है कि हाँ ये पिट चुका है, ये निपट गया, ढेर हो गया एंड अब मैं जाके अब मैं जाता हूँ, तो वो जाएगा तब तक वो भी ढेर हो जाएगा। एंड यहाँ पे ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि सामने वाले को मौका नहीं दिया गया यहाँ पर कि वो संभल पाए, कुछ भी कर पाए। एंड यही चीज़ एक्सट्रैक्शन 2 के ट्रेलर में भी थी। जो ट्रेन वाला सीक्वेंस था जब ChrisHemsworth वहाँ से निकलता है एंड वो जो गोलियाँ चलाता है, सेकंड पार्ट के ट्रेलर की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये है। एंड सेकंड पार्ट में फर्स्ट पार्ट के बीच करीब नौ महीने का यहाँ पे गैप है। एंड इस फर्स्ट पार्ट के अंत में I guess वो टाइलर ही था जो वो स्विमिंग पूल के बाहर खड़ा था, वो ब्लर था तो दिखाई नहीं गया। एंड लग रहा है कि हाँ कोई बात है, सेकंड पार्ट में लग रहा है कि हाँ कोई बात है, लेकिन स्टोरी लाइन को लेकर मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा फिलहाल के लिए। मूवी रिलीज होगी तभी पता चलेगा। एंड ये चीज़ अच्छी उन्होंने की है कि मतलब काफ़ी अच्छी कोऑर्डिनेशन की है, लग रहा है ऐसा। एंड जो भी है अच्छा ही लग रहा है। देखते हैं कि सेकंड पार्ट जब आएगा तभी पता चलेगा कि एक्चुअली यहाँ पर क्या है, लेकिन फिलहाल लग रहा है कि हाँ कोई बात है। एंड जो जिस तरह से उन्होंने कोऑर्डिनेशन की है, मतलब फर्स्ट पार्ट में वो उसके गले से गोली निकलती है यहाँ से एंड वो जाके वो उसमें नदी में गिर जाता है, फिर उसको निकाला जाता है, उसका इलाज चला नौ महीने तक, वो I guess coma में रहा है, फिर जा, फिर जाके वो निकलता है, याददाश्त खो बैठता है अपनी। तो ये चीज़ें सेकंड पार्ट में हमें देखने को मिलेंगी। तो मैं तो ऑफकोर्स एक्साइटेड हूँ, परसों फिल्म रिलीज़ हो रही है एंड मैं जानता हूँ कि आप लोग भी एक्साइटेड होंगे ऑफकोर्स। तो ये है। एंड यहाँ पर जो एक वन टेक शॉट था वो जो रणदीप हुड्डा वाला, वो गजब का था जैसा कि मैंने कहा। एंड सेकंड पार्ट में भी ऐसा सुना है मैंने कि 21 मिनट का या फिर 14 मिनट का एक वन टेक एक्शन सीक्वेंस होने वाला है सेकंड पार्ट में। सो ये है। बाकी यार स्टोरी फिल्म की बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको सबको पता है स्टोरी और राइटिंग यार जो पेसिंग थी फिल्म की वो यार कुछ कुछ जगह बिल्कुल ठंडी डिप होती हुई फिल्म है, डिस्कनेक्टेड सा फील कर रहा था मूवी के मिडिल पार्ट में। एंड जो लास्ट का तीस मिनट है जो क्लाइमैक्स है वो ऑफकोर्स बेहतरीन है गजब का। सो फिर भी यार थ्री एंड हाफ स्टार मेरी तरफ से एक्सट्रैक्शन फिल्म के लिए। लेकिन हाँ कुछ अच्छे खासे इशूज़ यहाँ पर हैं एंड डायरेक्शन काफ़ी अच्छा है।
तो ये है बाकी आपका जो भी टेक लिखा होता है ना। एंड एक्टिंग लगभग सभी की अच्छी है। वो जो एक्टर है Priyanshu Painyuli, जो वो ढाका का जो वो बॉस है, ड्रग लॉर्ड है, तो एक्टिंग लगभग सभी की अच्छी है एंड स्पेशली ChrisHemsworth की। सो ये है अपना टेक लिख के बताना and three and half star for me. And movie में अच्छी खासी गालियाँ भी hindi में भी और इंग्लिश में भी, तो खून खराबा भी अच्छा खासा है। तो वैसा सीन ऐसा कुछ भी नहीं कि फैमिली के साथ ना देख पाए। बाकी ये है अपना टेक लिख के बताना and like share and subscribe भी करना चैनल को वीडियो। एंड देखते हैं कि extraction 2 कैसे निकलती है। बाकी अपना टेक लिख के बताना and this is NiteshAnand signing off, thank you.